Hey guys how are you all welcome back to my channel तो आज गाइस मैं आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर कर रही हूँ mamaearth onion hair oil का। तो ये जो ऑयल है गाइस मैं इसको लास्ट टू मंथ से यूज़ कर रही हूँ और इसके जो रिज़ल्ट हैं गाइस वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। इससे पहले मैं ये ऑयल यूज़ नहीं करती थी। तो बहुत ज़्यादा मैं अभी अपने हेयर फॉल से बहुत ज़्यादा परेशान थी। मतलब मेरी आफ्टर डिलीवरी बहुत ज़्यादा गाइस मेरे जो है हेयर फॉल हो रहा था। मतलब बिल्कुल भी मेरे आधे ही बाल <laughs> मेरे सर पर रह गए थे और मुझे कोमिंग करने से भी डर लगने लगा था कि जितनी बार मैं कॉम करती थी, उतनी बार इतने इतने सारे बाल निकल रहे थे तो मुझे बहुत डर लग रहा था। तो उसके बाद गाइज़ मैंने almond oil, पता नहीं कौन कौन से ऑयल नहीं हैं जो मैंने ट्राई नहीं किए हों अपने हेयर फॉल के लिए। उसके बाद ये mamaearth ब्रांड मैंने देखा तो इसके कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो कि मैंने अपने बेबीज़ के लिए लिए थे यूज़ करने के लिए तो वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे गाइज़ कि इनमें कोई भी पैराबैन एस एल एस इन सब चीज़ों का यूज़ नहीं किया जाता है। तो जब मैंने इसका ये वाला हेयर ऑयल देखा ऑनियन वाला तो आजकल बहुत सारी हम लोग रेमेडीज़ भी ट्राई करते रहते हैं। तो उसमें बहुत ज़्यादा आता है कि आप ऑनियन का मतलब पेस्ट बना करके आप अपने अपने हेयर्स में लगाएँगे तो वो काफ़ी ज़्यादा रिलीफ देता है हेयर फॉल में। बट गाइज़ इतना सारा कुछ मतलब आप नहीं कर सकते, ख़ासतौर से जब आपके साथ बच्चे हों छोटे तो बहुत मुश्किल होता है कि इतनी सारी रेमेडीज़ आप अपने लिए बना सकें, अपने लिए कुछ भी करने का टाइम ही इतना नहीं मिल पाता है। तो ये मुझे पैक अच्छा लगा और इसको अभी मुझे यूज़ करते हुए टू मंथ्स हो चुके हैं। ये बॉक्स मैंने रख दिया था कि मुझे इसका रिव्यू करना है, जब मेरे को ये कैसा लगेगा अच्छा लगेगा यह बैड होगा, जो भी इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस होगा वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो आज मैंने इसे उठाया है आप लोगों के साथ इसका रिव्यू शेयर करने के लिए गाइज़ तो ये न्यू वाला पैक है, इससे पहले कोई और पहले पैक आता होगा, मैंने ये कभी यूज़ नहीं किया। बट हाँ गाइज़ पहले जो भी हम ये बजाज आलमंड वगैरह इस तरीके के ऑयल्स यूज़ करते थे, मैंने उसमें देखा गाइज़ बहुत ज़्यादा mineral oil वगैरह का यूज़ उसमें रहता है, जो कि हमारे हेयर्स के लिए, हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो आजकल ये सारी ही चीज़ें हम लोग जान चुके हैं तो देख करके इंग्रेडिएंट्स ही हम लोग कोई भी चीज़ जो है वो अपने लिए यूज़ करना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने इसको देखा तो गाइस सबसे पहले मुझे यही अच्छा लगा कि इसमें mineral oil and silicone free है। इसमें ऐसे किसी भी ऑयल का यूज़ नहीं किया है जो कि हमारे लिए हार्मफुल हो। dermatologically टेस्टेड है and for all hair types है। तो आपके हेयर्स कैसे भी हैं, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर मेंशन की हैं इस बॉक्स के ऊपर। That's why कि मैंने इसे संभाल के रखा हुआ है। तो आप इसके इंग्रेडिएंट्स देख सकते हैं गाइस, बहुत ही बेस्ट इंग्रेडिएंट्स हैं जो इसमें यूज़ हुए हैं। sunflower oil है, आइसोप्रोपाइल एंड साथ ही साथ नीचे सारे जो हैं ऑयल्स मेंशन किए हैं। onion extract मैंने आपको बोला था कि इसकी वजह से बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसमें सब है, gurhal extract, sesame oil, olive oil, jojoba oil, almond oil. तो जब हम अपने हेयर्स के लिए ट्राई करते हैं गाइस तो मेरा तो यही था कि मैंने सोचा कि almond oil ट्राई करती हूँ तो मैंने वो भी लगाया बट इतना ज़्यादा मुझे नहीं मिला। और हालाँकि मैं सच बात बताऊँ तो मैं इतनी ज़्यादा ऑयलिंग कर भी नहीं पाती हूँ अपने हेयर्स की। तो इसमें मुझे ये अच्छा लगा कि एक साथ बहुत सारे ऑयल्स हैं तो सबका ही पोर्शन जो है वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर इसका प्राइस मेंशन किया है गाइस जो कि है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ तो ये ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड रुपीज़ का ये पैक है। एंड अगर मैं बात करूँ गाइस इस पैक की तो यूज़ करना इसको बहुत ज़्यादा इजी है। ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। पहले मेरे पास मैंने कोकोनट ऑयल भी यूज़ किया अपने बालों के लिए, जो कि है पतंजलि का। तो उसकी भी बॉटल काफ़ी ज़्यादा बड़ी रहती है, वो भी यूज़ करना थोड़ा सा ऐसा ही रहता है। बच्चे आ जाएँ तो बिखरने का भी डर रहता है। और उसके अलावा मैंने बादाम का तेल भी मैंने यूज़ किया। तो अभी मुझे ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लगी इसकी पैकेजिंग, बहुत अच्छी है, बहुत स्टर्डी पैकेजिंग है इसकी। इसके ऊपर अलग पैक था, उसको मैंने हटाया, ये वाला लगाया, क्योंकि इससे आप डायरेक्टली आपके हेयर्स की जो रूट्स हैं, आप इसे उस पर अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ईजी रहता है इससे, ना ही हाथ ख़राब होते हैं, बिल्कुल भी कहीं भी ऑयल गिरने का डर नहीं रहता है और बच्चों के साथ भी आप इसे कहीं भी आराम से रख सकते हैं। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा गाइज़ अपने हेयर्स के लिए। इसको बहुत सारे लोगों को होता है कि वो जो है shampoo करने से पहले, एक घंटा पहले इसको लगा लेते हैं और उसके बाद में shampoo कर देते हैं। तो आप वैसे भी कर सकते हैं, बट मैं हमेशा आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप हेयर ऑयलिंग करें गाइस तो प्लीज़ उसको ना होल नाइट के लिए अपने हेयर्स में छोड़िए, तभी आपको अच्छे से उसका पोर्शन जो है वो आपके हेयर्स को, आपकी स्कैल्प को मिल सकेगा। तो मैं कभी भी नहीं करती हूँ कि मैं एक घंटा पहले हूँ, क्योंकि मुझे इतना टाइम ही नहीं मिल पाता पहले तो एक घंटे पहले वाला। तो मैं हमेशा अपना नाइट में लगा करके मैं सो जाती हूँ और आराम से वो पूरी रात बालों में लगा रहता है। पिलो का डर रहता है तो पिलो के ऊपर आप कोई भी कपड़ा रख के सो सकते हैं, टॉवल रख दीजिए। और सुबह में ही गाइज आपके हेयर्स जो हैं आप उन्हें वॉश कीजिए। तो इसको अप्लाई करना बहुत ईजी है। डायरेक्टली मैं इससे रूट्स पर अप्लाई करती हूँ, आराम से बालों में अंदर तक जा कर के अच्छे से ऑयलिंग हो जाती है। उसके बाद हल्के हाथों से जो है आप मसाज कीजिए, जो आपकी फिंगर टिप्स होती हैं उनसे हल्के हल्के से आप मसाज कर सकते हैं, जैसे सोते टाइम लगाया और आराम से बैठे हुए आप थोड़ी देर के लिए फाइव टू टेन मिनट्स आप जो है हल्की मसाज कीजिए। लिटरली गाइस बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत रिलीफ देता है। इसकी स्मेल इतनी सूदिंग है, बहुत अच्छी इसकी स्मेल है। बहुत सारे ऑयल्स की स्मेल भी बड़ी अजीब सी लगती है कि वो एकदम दिमाग में ना सर चढ़ जाती है, क्योंकि मैंने कुछ ऑयल्स ऐसे भी थे गाइस जो bhringraj वगैरह के मैंने यूज़ किए, इतनी ज़्यादा तेज़ स्मेल थी उनकी, तो वो तो मेरे दिमाग में बिल्कुल चढ़ जाती है। उसके बाद तो मैं वो शीशी मैंने पूरी छोड़ दी, मैं उनको अप्लाई ही नहीं कर पा रही अपने हेयर्स में। तो इसकी स्मेल गाइस बहुत ज़्यादा सूदिंग है, बिल्कुल भी पता ही नहीं चलता है, इतनी भीनी भीनी सी खुशबू आती रहती है। तो आप हल्के हाथ से मसाज कीजिए और सो जाइए। और नेक्स्ट डे जो है आप अपना जो भी shampoo यूज़ करते हो, मैं नहीं कहूँगी, मैं क्योंकि किसी भी ब्रांड को यहाँ पर प्रमोट नहीं कर रही हूँ कि आप mamaearth का ही shampoo यूज़ कीजिए या mamaearth का ही कंडीशनर यूज़ कीजिए। जो भी आप करते हैं, जो भी आपके लिए सूटेबल हो, सूट करता हो आपको अच्छे से, आप वो वाला shampoo यूज़ कीजिए, कंडीशनर यूज़ कीजिए। थोड़ी सी केयर की ज़रूरत होती है गाइज़, और हमारे जो हेयर्स हैं वो अच्छे हो जाते हैं। बस यही है कि कहीं ना कहीं केयरलेस हम ही हो जाते हैं अपने आप को लेकर के। तो यहाँ पर सारी डायरेक्शंस फॉर यूज़ भी दी गई हैं, बट ये मैंने आपको बता भी दिया है। साथ ही साथ गाइज आप खुद भी hair fall जो है वो रिड्यूस कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यही होती है कि आप अपने खाने पीने पर अच्छे से ध्यान देंगे, टेंशन फ्री रहेंगे तो ये चीज़ें होती नहीं है। बट इतना ईजी नहीं होता, बोल देना बहुत आसान होता है। तो मैं यहाँ पर वही बता रही हूँ, यहाँ पर है follow the rule of eight drink and eight glasses of water. तो आपको जो है आठ ग्लास पानी कम से कम पीना चाहिए। तो मुझसे तो ये नहीं हो पाता है, बट मैं सबको सजेस्ट करूँगी और मैं भी कोशिश करूँगी आप लोगों के साथ ही कि मैं भी जो है आठ ग्लास पानी ज़रूर से पीऊँ। एंड एट आवर्स की night, yes guys, night sleep जो है वो लेनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप भी अपनी स्लीप का अच्छे से ध्यान रखें। ये आपके ना ही सिर्फ हेयर्स के लिए गाइज, जो आपकी फेस की जो ग्लो है वो भी सब आपको ना अच्छे खाने पीने से, अच्छी नींद से, इन्हीं से मिलता है। तो आप इस चीज़ का ज़रूर से ध्यान रखें और अच्छी प्रोटीन रिच डाइट लें, ओमेगा थ्री लें। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। ये मेंस एंड वुमेंस दोनों के लिए है और साथ ही साथ dry, damage, coloured and chemically treated hair. तो जो भी ट्रीटमेंट अगर आपने कुछ अपने हेयर्स पर कराया हुआ है तो तब भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं, suitable for all hair types. तो I hope guys कि मेरा ये जो Review है ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा, हेल्पफुल रहा है गाइज। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you guys, bye bye.